Welcome to INFIMATH. इस वीडियो में हम लोग Bilinear Form का मैट्रिक्स निकालना सीख। Bilinear Form एक ऐसा फंक्शन होता है जो v cross v two underlying field होता है। यहाँ पे जो वेक्टर स्पेस लिया गया है वो P2x है। P2x मतलब set of all polynomial of degree less than equal to 2, यानी P2x के एलिमेंट कैसे हैं, तो P2x में पॉलिनोमियल्स हैं a plus b x plus c x square, जहाँ a b c कोई भी रियल नंबर हो सकता। तो जो दिया हुआ फंक्शन है या Bilinear Form है वो है h P two cross P two to R, और जो फंक्शन है वो है एच एफ जी, यानी इसमें दो इनपुट होंगे एफ और जी, क्योंकि कार्टेशियन प्रोडक्ट है। और H F G equal to हो गया एफ जी, यानी दोनों फंक्शन का प्रोडक्ट लेना है और उसके बाद 0 से 1 के बीच इंटीग्रेट कर देना है। तो हमें इस Bilinear Form का मैट्रिक्स निकालना है और मैट्रिक्स निकालने के लिए हमें एक ऑर्डर्ड बेसिस की ज़रूरत होती है। और यहाँ पे दो एग्जाम्पल हम लोग ले-, लेंगे और पहले एग्जाम्पल में हम लोग सिंपल बेसिस, नेचुरल बेसिस एक तरह से कहिए, लेंगे 1 एक्स और एक्स स्क्वायर, जबकि दूसरे एग्जाम्पल में हम लोग यूज करेंगे 1 1 plus x 1 plus x square. आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए हम लोग अल्फा बेसिस के रेस्पेक्ट में मैट्रिक्स निकालना शुरू करते हैं। अल्फा बेसिस हो गया हमारा 1 एक्स एंड एक्स स्क्वायर। तो जो मैट्रिक्स की पहली एंट्री होगी वो होगी ए वन वन और जो होगा H V one comma V one. जो मैट्रिक्स निकाला जाता है Bilinear Form का, उसका मैट्रिक्स दिया जाता है A I J equal to H V I comma V J, यानी ए आई जे निकालने के लिए आपको जो बेसिस है उसके वी आई, आईथ एलिमेंट और जेथ एलिमेंट का Bilinear Form कैलकुलेट करना है। तो उससे आपको मैट्रिक्स की आई जेथ एंट्री मिलेगी। और चूंकि ये फंक्शन सिमेट्रिकल है इसलिए यहाँ पर A I J equal to A J I होगा, यानी हमें ऑफ डायगोनल एंट्री में से सिर्फ एक एलिमेंट को कैलकुलेट करने की ज़रूरत है, यानी कि हमें मैट्रिक्स के सारे डायगोनल एंट्री निकालने होंगे A one one, A two two, A three three, जबकि हमें ऑफ डायगोनल एंट्री में सिर्फ एक निकालना होगा। मान लीजिए हमने ए वन टू कैलकुलेट किया तो ए टू वन खुद कैलकुलेट हो जाएगा, ए वन थ्री कैलकुलेट किया तो ए थ्री वन खुद कैलकुलेट हो जाएगा, ए टू थ्री कैलकुलेट किया तो ए थ्री टू खुद कैलकुलेट हो जाएगा। यानी कुल मिला के हमें इतने एलिमेंट कैलकुलेट करने होंगे जो कि हैं 6। तो चलिए हम लोग पहली एंट्री से स्टार्ट करते हैं। तो A one one equal to H one comma one, क्योंकि यहाँ पे we one क्या है 1, तो H V one V one. इसका इंटीग्रेशन निकालते हैं zero to one, one into one D x, जो कि बराबर होगा एक्स और लिमिट होगी ज़ीरो टू वन, तो इसकी वैल्यू आएगी वन। अब हम लोग सेकेंड एलिमेंट रो वाइज निकालते हैं, ए वन टू, तो ये हो जाएगा एच वन कॉमा एक्स और इसकी वैल्यू हो जाएगी zero to one one time x d x, जो कि हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और लिमिट ज़ीरो टू वन और वैल्यू आएगी हाफ। अब हम लोग थर्ड एलिमेंट कैलकुलेट करते हैं, A one three equals to H one comma x square, जो कि हो जाएगा zero to one one into x square d x, जो कि बराबर होगा एक्स क्यूब बाई थ्री के और लिमिट होगी ज़ीरो टू वन, यानी जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा वन बाई थ्री। अब हमें तीन एलिमेंट और निकालने हैं, A two two, A two three and A three three. तो ए टू टू हो जाएगा एच एक्स कॉमा एक्स और जो वैल्यू आएगी वो आएगी zero to one x square d x और ये हो जाएगा x cube by three zero to one one by three. उसी तरह ए टू थ्री निकालेंगे तो इसमें we two element का यूज़ करेंगे, यानी एक्स और वी थ्री हो गया एक्स स्क्वायर, तो zero to one x into x square d x और ये हो गया zero to one x cube d x equal to x to the power four by four zero to one और आंसर हो गया वन बाई फोर। अब हम लोग लास्ट एंट्री निकालते हैं ए थ्री थ्री, जो कि है H V three V three के, यानी H x square comma x square और ये हो गया zero to one x square into x square d x zero to one x to the power four d x, यानी x to the power five by five zero to one one by five. तो जो हमारा मैट्रिक्स मिल गया है एच अल्फ़ा, वो मिला है ए वन वन यानी वन, ए वन टू यानी हाफ, तो ए टू वन भी हो जाएगा हाफ, ए वन थ्री हो जाएगा वन बाई थ्री, तो ए थ्री वन भी हो जाएगा one by three, A two two भी हो गया वन बाई थ्री, यहाँ आप देख सकते हैं। ए टू थ्री आया यहाँ पर देख सकते हैं वन बाई फोर, तो ए थ्री टू भी हो जाएगा वन बाई फोर और ए थ्री थ्री है वन बाई फाइव। तो जो गिवन Bilinear Form है उसका अल्फा बेसिस के रिस्पेक्ट में जो मैट्रिक्स आया है वो ये है, ये आप देख सकते हैं ये मैट्रिक्स सिमेट्रिकल है और इसमें एक और स्ट्रक्चर है कि ये इस तरह भी एक जैसा दिखता है, लेकिन ये कोई जनरल प्रॉपर्टी नहीं है, ये एक संयोग है जो इस ट्रांसफॉर्मेशन और इस बेसिस के कारण आया। अब हम लोग नेक्स्ट बेसिस के रिस्पेक्ट में Bilinear Form का मैट्रिक्स निकालेंगे। तो जो नेक्स्ट बेसिस है हमारा वो है beta equals to One one plus x, one plus x square. पहली एंट्री होगी A one one equals to H one comma one, जो कि पिछली बार आया था वन। पहली एंट्री बिल्कुल पिछले मैट्रिक्स की तरह है। फिर हम लोग ए वन टू कैलकुलेट करते हैं तो ये हो गया H one comma one plus x और ये हो गया zero to one one into one plus x d x और ये हो गया x plus x square by two और जो लिमिट होगा वो होगा ज़ीरो टू वन और आंसर आ गया one plus one by two यानी three by two. Third entry A one three ये बराबर होगा one comma one plus x square के zero to one one plus x square d x और ये होगा x plus x cube by three zero to one one plus one by three और ये हो गया four by three. Fourth entry A two one होगा जो कि सेकेंड रो का फ़र्स्ट कॉलम, लेकिन वो इसके बराबर होगा, तो ये बराबर होगा ए टू वन के, ये बराबर होगा ए थ्री वन के। अब अगली एंट्री निकालते हैं तो वो है ए टू टू, ये हो गया H one plus x in one plus x, ये बराबर हो जाएगा zero to one one plus x का होल स्क्वायर डी एक्स और इसका इंटीग्रेशन हम लोग लिख सकते हैं वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर और डी एक्स को लिख सकते हैं डी वन प्लस एक्स और ये बराबर हो जाएगा वन प्लस एक्स का whole cube divided by three, जहाँ की लिमिट होगी ज़ीरो टू वन और जब हम लोग वन पुट करेंगे तो हमें मिलेगा टू क्यूब बाई थ्री और जब हम ज़ीरो पुट करेंगे तो मिलेगा वन क्यूब बाई थ्री यानी वन बाई थ्री और जो आंसर आएगा वो आएगा सेवन बाई थ्री। अब हम लोग अगला मैट्रिक्स कैलकुलेट करते हैं ए टू थ्री यानी सेकेंड रो का थर्ड एलिमेंट, ये हो जाएगा H one plus x one plus x square और ये हो जाएगा zero to one one plus x one plus x square d x जो कि बराबर होगा zero to one one plus x plus x square plus x cube d x के। और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा x plus x square by two x cube by three plus x to the power four by four और जो लिमिट होगी वो होगी ज़ीरो से वन। और जब हम इसे लिमिट पुट करेंगे तो one plus half plus one by three plus one by four और ये बराबर हो जाएगा, इसका एलसीएम ट्वेल्व आएगा और ये बराबर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाय ट्वेल्व के। और हम लोग जानते हैं किसके बराबर होगा, तो ये ए थ्री टू के बराबर होगा। तो हमारे मैट्रिक्स का एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ एंट्री निकल चुकी है और एक एंट्री ए थ्री थ्री बची हुई है। A three three equal to हो गया H one plus x square one plus x square और ये बराबर हो जाएगा zero to one one plus x square का होल स्क्वायर डी एक्स और ये इक्वल टू हो जाएगा integration zero to x one plus two x square plus x to the power four d x के। और जब हम इसे इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो जाएगा x plus two by three x cube plus one by five x to the power five. Limit put करेंगे zero to one equals to one plus two by three plus one by five. और इसे सॉल्व करने के बाद हमारा जो आंसर आएगा फिफ्टीन, यहाँ हो जाएगा फिफ्टीन, यहाँ हो जाएगा फाइव टाइम्स टू टेन और यहाँ हो जाएगा थ्री और आंसर हो जाएगा ट्वेंटी एट बाय फिफ्टीन। तो जो हमारा नेक्स्ट मैट्रिक्स आया है एच बीटा, वो बराबर होगा, इसकी पहली एंट्री होगी वन, रो वाइज दूसरी entry three by two, four by three, three by two, four by three. अब चूंकि ये मैट्रिक्स सिमेट्रिकल है तो इसका फर्स्ट कॉलम हो जाएगा three by two, four by three. जो नेक्स्ट एंट्री है वो आप देख सकते हैं सेवन बाई थ्री है और ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेल्व है, seven by three and twenty five by twelve. तो यहाँ भी हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेल्व और जो लास्ट एंट्री है वो है ट्वेंटी एट बाई फिफ्टीन। तो हम लोग देख सकते हैं कि ये जो मैट्रिक्स है वो सिमेट्रिकल मैट्रिक्स है, लेकिन इसमें पिछले मैट्रिक्स की तरह ऐसी प्रॉपर्टी नहीं है, यानी ये तीनों एलिमेंट सेम नहीं है। तो इस तरह हम लोग किसी भी Bilinear Form का अगर ऑर्डर्ड बेसिस दिया हुआ है तो मैट्रिक्स निकाल सकते हैं। Thank you very much.